Good morning everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है अपने चैनल Vibha's Life में। तो अभी देखिए सुबह का बज रहा है साढ़े छः और आज हम पूरे घर में झाला लगा है, मकड़ी इतना सब लगा दी हैं। इधर तबीयत नहीं ठीक था तो हम झाड़े नहीं थे, बस नीचे से साफ़ कर देते थे। तो आज अब तबीयत मेरा ठीक हो गया है तो आज हम पूरा सफाई कर रहे हैं। अभी ये लोग सोए हैं तो इसलिए पूरा अच्छे से एकदम झाड़ नहीं रहे हैं, नहीं तो फिर बिस्तर पे गिरेगा। हम बस थोड़ा-थोड़ा जहाँ-जहाँ लाजा है उसी को हटा रहे हैं। अगर हफ्ता भर नहीं हटाइए, नहीं लाजा मारिए तो फिर सब पता नहीं किधर से इतना मकड़ी आ जाती हैं कि फिर से सब पूरा लगा देंगी एकदम। और तो पूरा हफ्ते में नहीं, दस दिन में इतना तो करना पड़ता है, पूरा लाजा हटाना पड़ता है। तो अभी देखिए हम पूरा लाजा अपना हटा लिए हैं। अब झाड़ू लगा लेंगे। सुबह का टाइम, अभी बिट्टू किट्टू दोनों सोए हैं। अब हम, और मेरे यहाँ नाइट ड्यूटी है, ये ड्यूटी गए हैं। तो ये झाड़ू पोछा करने के बाद हम नहाएंगे, उसके बाद फिर खाना बनेगा। अभी मेरा नाश्ता या खाना कुछ नहीं बना है, तो अभी सब सोए ही हैं, कोई नाश्ता <laughs> करने वाला ही नहीं था। तो हम कहें अब नाश्ता जब आ जाएंगे, वो ड्यूटी से आएंगे तो फिर बना देंगे फटाफट। जब से नहाएंगे धुलाएंगे तब से मेरा नाश्ता बन जाएगा। ये अभी हम नहा के आ गए हैं। देखिए बिट्टू सोया है यहाँ पे, इसको <laughs> बोले हटो एक साइड, लेकिन ये नींद में सुना ही नहीं। अब ये सो रहा है अंदर। अभी हम बाल झाड़ लें। बाल मेरा इतना फंस गया है ना, कल शाम को झाड़े ही नहीं और तेल नहीं लगाए, बहुत फंसा है। तो अंदर झाड़ते तो पूरा एकदम सब जगह फैल जाता। एक तो सब फैन नहीं बंद करने दे रहे हैं, थोड़ा सा बंद करो तो इतनी गर्मी है कि सब चिल्लाने लग रहे हैं। तो इसलिए हम बाहर जा, बाहर क्या बोल रहे हैं यार, बाहर अपना पूरा झाड़ लिए हैं। अब चल रहे हैं नाश्ता बनाने। ये भी देखिए अभी आ गए ड्यूटी से। तो ये देखिए अभी यहाँ एक सोया है, एक यहाँ सोया है। ये पूरा कंबल लेके लपटाया रहता है इसको। <laughs> और ये है तो ये यहाँ सोया है। अभी हम काम करके पूरा एकदम अब थक गए। अब थोड़ा सा ग्लूकोज़ पानी पियेंगे। ये आए हैं तो बोले कि अरे बाहर बहुत अच्छा हवा चल रहा है। हम कहे चलिए बैठते हैं। तो ये ड्यूटी से आए हैं अभी, ये नहाए धुलाए नहीं हैं। तो हम लोग अभी थोड़ी देर बैठ के यहाँ पे हवा लेंगे।
तो हम सोचे जब बैठे ही हैं, हवा ले रहे हैं तो थोड़ा अपना काम भी करें। तो लहसुन था, लहसुन छील रहे हैं, ये अपना बतिया रहे हैं। बाहर अभी आज अच्छा हवा चल रहा है और यहाँ सुबह के टाइम बैठने में बहुत अच्छा लगता है। आप लोगों को तो पता है, हम अक्सर अपने ब्लॉग में यहीं बोलते हैं, यहीं पे बैठे भी रहते हैं। तो अभी हम आ गए हवा लेकर के। आज हम नाश्ते में बनाने जा रहे हैं चला क्या चना, आलू, टमाटर का सब्ज़ी जिसके लिए हम लहसुन, प्याज, अदरक, मिर्चा सब तैयार कर ले रहे हैं। लहसुन को कूट लिए हैं और अभी कुकर में बनाएँगे तो कुकर में जल्दी से पक जाएगा और हमको अच्छा भी लगता है। पता नहीं मेरी मम्मी को नहीं पसंद है कुकर का सब्ज़ी, लेकिन हमको बहुत पसंद है कुकर का सब्ज़ी। तो अभी देखिए हम तेल चढ़ा दिए हैं, मेरा तेल अभी गर्म हो रहा है। तब से हम अपना ये मसाला घोल लेंगे इसमें डालने के लिए। हम मसाला हर सब्ज़ी में या किसी भी चीज़ में हम मसाला डालते हैं तो घोल के ही डालते हैं। घोला हुआ मसाला अच्छा लगता है, उसका स्वाद एकदम अच्छे से आता है निखर के। ये मेरा तेल गरम हो गया, तेज़पत्ता और जीरा हम डाल दिए हैं और ये हरा मिर्ची डाल दिए और हींग थोड़ा सा, चना है तो हींग, और ये प्याज डाल दिए हैं। अभी मेरा प्याज भूनेंगे इसको गोल्डन ब्राउन होने तक। इसमें नमक डाल रहे हैं, <coughs> सॉरी, नमक डाल दिए हैं। ये अभी मेरा हो गया है, इसका कलर चेंज हो गया था प्याज का। तो इसमें हम लहसुन और अदरक का कूटा हुआ डाल दिए पेस्ट। ये देखिए अभी इसको भी अच्छे से भून लेंगे। ये मेरा हो गया तो उसमें अभी हम मसाला डाल दिए हैं और इसमें ये हल्दी पाउडर डाल दिए। अभी मसाले को अच्छे से भूनेंगे तेल छोड़ने तक। और इसमें ये मिर्ची पाउडर डाल दिए थोड़ा सा। ये aalu chana टमाटर का dhaba इस्टाइल् में सब्जी, और ये इसमें हम डाल दिए आलू और टमाटर दोनों। अब इसको भून लिए हैं। अब इसमें डाल देंगे चना। चना को हम रात भर भिगा दिए थे तो एकदम अच्छे से फूल गया है। कच्चा चना है, इसको बॉयल नहीं किए हैं। तो ये देखिए हम भून लिए। अब इसमें हम <clears throat> सॉरी डालेंगे पानी। तो ये चावल से खाना रहता है तो ज़्यादा डालिए, अगर किसी पराठा पूरी से खाना है तो थोड़ा कम। तो हमको सत्तू वाले पराठा से खाना था तो हम कम डालें। ये देखिए हम सत्तू वाला पराठा बनाने के लिए चना भुना हुआ था, सत्तू हम घर पे बना लिए हैं। और इसमें प्याज, मिर्चा, अदरक, लहसुन सब बारीक बारीक काट ले रहे हैं एकदम।
आज सबका मन किया सत्तू का पराठा खाने का और इसमें देखिए अजवाइन और मंगरेल डाल दिए, ये नींबू का रस निचोड़ देंगे और इसमें ये इसका बीजी ना जाए, एक भी बीजी जाएगा तो फिर पूरा एकदम कड़वा हो जाता है, बीज एक भी ना रहे, केवल नींबू का रस रहे और उसमें बस। और ये देखिए मेरा गिर गया था दो टो, उसको हम निकाल दिए और इसमें थोड़ा सा सरसों तेल डाल लिए हैं और इसमें फिर नमक डालेंगे। नमक ये थोड़ा काला नमक और जीरा भुना हुआ है, ये सादा नमक है, वाइट नमक। तो और इसमें थोड़ा सा हम अमचूर पाउडर भी डाले हैं। अब इसको मिक्स कर लेंगे। बिट्टू आया है तो हमको लगता है कि हम क्या-क्या बना के उसको खिला दें, अभी फिर चला जाएगा, तो इसलिए कुछ न कुछ अपना उसको बना के खिलाते रहते हैं। ये देखिए मेरा सब्जी हो गया है। अब इस पे हम बना लेंगे पराठा सत्तू का। और बिट्टू को पसंद भी है ये सब, उसको चना, आलू, टमाटर का सब्जी या ऐसे जैसे हम बनाते हैं इस तरीके से उसको पसंद है। उसको मेरे हाथ का कुछ भी बना देते हैं वो खा लेता है और उसको अच्छा भी लगता है। वो घर पे आके बोलता है कि मम्मी, मतलब उसको जो भी खाना रहता है वो बोल देता है कि आज ये बनाओ वो बनाओ, ये अच्छा लगता है। इस बार ज़्यादा हम कुछ नहीं बना पाए, मेरा तबीयत नहीं ठीक चल रहा था, तो यही सब देख के मेरा बच्चा कुछ बोला भी नहीं कि हमको क्या खाना है। हम जो भी, हम अपने से उसको पूछते थे आज ये खा लो वो खा लो, तो बोलता था ठीक है जो बना दो। तो इस बार हम उतना उसको कुछ खास नहीं बना के खिला पाए, तबीयत ही नहीं सही था। अभी ठीक हुआ तो अब वो जाने वाला है, एक कल परसों में चला जाएगा कल। <clears throat> सॉरी। तो इसलिए बहुत अजीब लग रहा है कि हम उसको कुछ नहीं बना पाए। अब चला जाएगा तो फिर देखते हैं, देखिए कब आता है। तो ये देखिए सत्तू का पराठा हम इसमें भर के इसको ऐसे ही अच्छे से तवा पे डाल के इसको रिफाइंड लगा के अलट पलट के अच्छे से उसको सेक लेंगे। ये देखिए मेरा हो गया पराठा। अभी सब्जी भी एकदम मस्त हो गया है मेरा, एकदम खट्टा तीखा चटपटा सब्जी और पराठा। और ये है बिट्टू का थाली है, उसको दही नहीं पसंद है, उसको माठा ज़्यादा पसंद है। तो देखिए वो माठा लिया, हम बोले कि माठा से कैसे खाओगे, दही ले लो, तो नहीं, उसको माठा ही चाहिए। तो ये देखिए ये है आज का मेरा थाली, सत्तू का पराठा, चना टमाटर आलू की मसाले वाली सब्जी और दही। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दें। जो नए हैं मेरे चैनल पे प्लीज़ सब्सक्राइब करके आप भी मेरे परिवार का हिस्सा बन जाइए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए।